शरीर दर्द पेट की समस्या और ठकावट यह सारी बीमारियां खत्म करने के लिए किस तरह से मनुष्य को पानी पीना चाहिए? इस विशय पर प्रसिध भारती ये आयुर्वेदिक गुरुवर की कहानी मैं आज आपको सुनाऊंगा. तो चलिए उस प्रसिध कहानी की शुरुवात करते हैं दोस्तों. हमने से बहुत से लोग पानी को इतना साधारन समझते हैं कि हमें ऐसा लगता है कि जब हम चाहे जैसा चाहें और जितना चाहें उतनी मात्रा में पानी को पी सकते हैं. लेकिन यह बिल्कुल गलत है क्योंकि पानी दिखने में जितना साधारन दिखता है यह उतना ही महत्वपूर्ण है. यह हमारे शरीर में सभी अंगों को ठीक तरीके से काम करने के लिए शरीर में बनने वाले जहरीले पदार्थों को बाहर निकालने के लिए होता है. पेट से लेकर तवचा तक और वजन बढ़ाने से लेकर वजन को घटाने तक पानी एक बहुत बड़ी भूमी का निभाता है. इसलिए पानी की सही मात्रा में इसको पीने का सही तरीका, इसको पीने का सही समय और पानी को किस तरह से पीने से क्या-क्या फाइदे हो सकते हैं और क्या-क्या नुकसान आपको हो सकते हैं अगर इसके बारे में जानकारी न हो, तो व्यक्ती चाहे कितनी भी अच्छी अच्छी चीजें क्यों न खालें, उसका सही फाइदा शरीर को नहीं मिल पाता है, और जिसकी वजह से भविश्य में बहुत सारी प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ सकता है. जैसे कि अब चंद कब्स, गैस लिवर में दिक्कत, कमजोरी थकान गुर्दे में पथरी होना, रोग प्रतिरोधक क्षमता, कमजोर होना, बार बार बीमार पड़ना, स्किन एलर्जी दाग, खुजली चेहरे पर पिम्पल्स और दाग धब्बे का होना, वाइट हेड्स, ब्ल और चक्कराना, वजन बढ़ाने और वजन को घटाने में दिक्कत महसूस होना, बालों का जढ़ना और रातों को नींद नहीं आना, जैसी कहीं भयंकर बीमारियां सिर्फ पानी को गलत तरीके से पीने से आपको हो सकती है, इसलिए आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि हमा पानी इतना जरूरी क्यों है, और इसका हमारे शरीर में क्या काम है, और एक दिन में कम से कम और ज्यादा से ज्यादा कितनी मात्रा में पानी पिया जा सकता है, और अगर शरीर में पानी की कमी हो जाए, तो इसका किस तरह से पता लगाया जा सकता है, एक बार में कितना गला पीना चाहिए जैसे ठंडा या फिर नॉर्मल या फिर गर्म और पानी वजन बढ़ाने और वजन को घटाने में किस तरह से मदद करता है कि सभी के बारे में आज हम इस कहानी में जानेंगे और समझने वाले हैं इसी लिए इस कहानी को बड़े ही ध्यान पूर्वक सुने एक पार एक गुरू जो आयुरवेद के बहुत बड़े जाता थे एक गाव में उपदेश दे रहे थे वह लोगों को स्वास्थ्य से जुड़ी समस्याओं के बारे में बता रहे थे उन्हें समझा रहे थे कि हमें अपने स्वास्थ्य को ठीक रखने के लिए किन नियमों का पा अधारन समझते हैं। लेकिन अगर आप इसका गलत तरीके से इस्तेमाल करते हैं तो यह आपके शरीर में जानलेवा बीमारियां पैदा कर सकता है। तुम गुरु की ऐसी बातें सुनकर सभा में से एक युवक खड़ा होता है और बोला कि गुरुदेव भला पानी पीने से गंभीर बीमारियां कैसे हो सकती हैं। पानी तो जीवन का आधार है। इसके बिना तो मनुष्य जीवित भी नहीं रह सकता। उस युवक की बात सुन पिर वह गुरु सभी सभा को संबोधित करते हुए कहते हैं कि आज मैं आपको पानी से संबंधित छोटे-छोटे से नियम बताऊंगा। जिन्हें अपना कर आप जीवन भर स्वस्थ रहेंगे और आपको भविश्य में कभी कोई बीमारी नहीं होगी। आप इन नियमों को बारह दिन अपना कर देखना आपको अपने शरीर में चमतकारिक परिवर्तन नजर आएंगे। फिर वह गुरु सबसे कहते हैं कि हमारे शरीर के लिए पानी इतना जरूरी क्यों है। देखो हमारे शरीर में 60 से 70 प्रतिशत पानी होता है और जो हमारे द्वारा पिये गए पानी का इस्तिमाल हमारे शरीर के अंग जैसे किड़नी लिवर फेफड़े पाचन तंत्र और लगभग शरीर के सभी अंग करते हैं सभी को ठीक तरीके से काम करने के लिए और सबसे ज्यादा हमारे शरीर की कोशिकाओं को जिन्दा रखने में पानी का बहुत बड़ा हो गई है तो उसका कैसे पता करें देखो शरीर में पानी की कमी होते ही पेशाब का रंग है पीला पढ़ना शुरू हो जाता है पाचन शक्ति कमजोर होने लगती है चहरे और शरीर की त्वचा धीरे धीरे बेजान और डीली पढ़ने लगती है और शुरू में ही पानी पी पीना बहुत जरूरी है देखो अब मैं आपको बताता हूँ कि दिन भर में पानी कितना पीना चाहिए और पानी किस तरह का होना चाहिए यानि गर्म ठंडा या फिर नॉर्मल देखो उसके लिए हमें ये जानना होगा कि पानी में क्या-क्या होता है और यह कौन-कौन सी प्र हमारे शरीर की मदद करता है यह हमारी त्वचा को साफ करता है दिमाग की शक्ति को बढ़ाता है पाचन क्रिया को ठीक करता है आखों की रोशनी हड्डियों की मजबूती और लगभग हमारे शरीर के सभी अंगों को ठीक तरीके से काम करने में बहुत मदद करता है इसी लि और सांस लेने की प्रक्रिया में लगभग दो लीटर पानी हमारे शरीर से हर दिन बाहर निकलता है जिसे वापस रिस्टोर करना बहुत जरूरी होता है वैसे तो किसी भी व्यक्ति को दिन भर में कितना पानी पीना चाहिए यह उस व्यक्ति की सेहत पर और वह जहां रहता है के वातावरण पर निर्भर करता है उस जगह का मौसम कैसा है उसका वजन क्या है और उसकी फिजिकल एक्टिविटी पर यह निर्भर करता है लेकिन एक सामान्य व्यक्ति को दिन भर में धाई से तीन लीटर पानी जरूर पीना चाहिए जो कि लगभग आठ से बारह ग्लास होता है और गर्मी के मौसम में ज्यादा पसीना निकलता है इसी लिए पानी की थोड़ी मात्रा बढ़ा सके हैं और जो लोग एक्जरसाइज करते हैं उन्हें भी आम लोगों के मुकाबले थोड़ा ज्यादा पानी पीना चाहिए क्योंकि उनके शरीर में पानी की जो होती है तो ध्यान से सुनो उसका जवाब है कि कोई भी चीज बहुत ज्यादा नुकसान देती है ज्यादा मात्रा में पानी पीने से हमारी किड़नी का काम बढ़ जाता है और खून में सोडियम का लेवल कम होने के चांस बहुत ज्यादा होते हैं लेकिन ऐसा बहुत कम होता लेकिन नुकसान तो तब होता है जब कोई व्यक्ति पांच या च्लीटर पानी पी जाता है। देखो एक बार में कितना ग्लास पानी पीना चाहिए और किस तरह का पानी आपको पीना चाहिए इसे ध्यान से सुनो सब लोगों को लगता है कि पानी को जब चाहे जैसे चाहे जितना चाहे पी सकते हैं लेकिन ऐसा सोचना बिलकुल गलत है क्योंकि एक ही तरीके के पानी को अलग-अलग तरीके से पीने से शरीर पर अलग-अलग प्रकार के प्रभाव होते हैं इसलिए पानी हमेशा बैठ कर और धीरे धीरे पीना चाहिए। जैसे कि पानी को मुह में रखकर चार सेकंड के लिए उसे मुह में इधर उधर घुमाएं और फिर निकले। ऐसा करने से हमारे मुह में मौझूद लार जो की क्षारिय होती है वह पेट में जाकर पेट की अमलत को शांत करती है जिससे पाचन शक्ती को बढ़ाने में बहुत मदद मिलती है और जब आप खड़े होकर जल्दी-जल्दी पानी को पीते हैं तो उसे हमारी किड्नी उसे ठीक से फिल्टर नहीं कर पाती है और जब-जब हम मुह से हटकर डायरेक्ट बोतल से पानी पीते हैं इसी लिए पानी हमेशा बैठकर और धीरे-धीरे से चार सांस में पीना चाहिए और एक बार में एक या डेर गिलास पानी ही पीना चाहिए या जितनी प्यास हो उतना ही पानी आपको पीना है क्योंकि एक ही बार में बहुत ज्यादा पानी पीने से किड्नी उसे ठीक तरीक की पानी ऐसा होना चाहिए गर्म ठंडा या नॉर्मल देखो कोई भी बहुत ज्यादा ठंडी चीज अगर हम खाते हैं या फिर पीते हैं तो हमारा शरीर पहले उसे गर्म करता है और फिर उसे काम में लेता है पानी के साथ भी कुछ ऐसा ही होता है जब हम फ्रिज में रखा को पानी को इस्तेमाल में लाने के लिए तब तक इंतजार करना पड़ता है जब तक कि ये पानी जो है पेट में परदा पड़ा गम ना हो जाए और साथ ही साथ ठंडा पानी हमारे द्वारा खाए गए खाने को बहुत ही ज्यादा सख्त बना देता है जिससे की पाचन क्रिया बहुत धीमी पड़ जाती है और कब्ज होने की समस्या बहुत ज्यादा बढ़ जाती है इसलिए पानी हमेशा नॉर्मल या हलका गर्म पानी पीना चाहिए क्योंकि हलके गर्म पानी को हमारा शरीर तुरंत काम में लेता है और हमारे द्वारा खाए गए खाने को तोड़ने में भी हलका गर्म पानी जो है वह बहुत मदद करता है, जिससे पाचन शक्ती बढ़ती है और पेट भी खुल कर साफ होता है। फिर गुर्व उन सभी से कहते हैं कि अब आप लोग यह जान लें कि पानी कब-कप पीना चाहिए और कब-कब नहीं पीना चाहिए। देखो यह ऐसी बाते हैं जहां लोग अकसर गलती बहुत करते हैं और बीमारी के शिकार भी हो जाते हैं। पानी कम पीना चाहिए, इससे ज प्यादा यह जानना जरूरी है कि पानी नहीं पीना चाहिए। इसीलिए पहले हम यह जानते हैं कि पानी कब नहीं पीना चाहिए। फिर हम यह जानेंगे कि कब हम को पानी पीना चाहिए। वैसे तो खाना खाने से पहले या फिर खाना खाने के बाद पानी पीने में कोई बुराई नहीं है, बलकि खाना खाने से पहले एक या दो घूंट पानी पीने से सूखा खाना भी गले से आसानी से उतरता है और हिचकी भी आपको नहीं आती है, लेकिन एक या दो घुट कहने का मतलब है कि गला भीगने जितना पानी आपको पीना है लेकिन खाना खाने के दौरान पहले या बाद में गिलास भर कर या ज्यादा मात्रा में पानी आपको बिलकुल पीना गलत है क्योंकि खाना खाने के तुरंत बाद पानी पी लेने से हमारे द्वारा खाए गए खाने को यह बहुत पतला बना देता है जिससे हमारे पेट में पाचक रस जो है वह ठीक से नहीं निकल पाते हैं और पाचन क्रिया बहुत धीमी पड़ जाती है इसी लिए पानी हमेशा खाना खाने के 45 मिनिट बाद या एक घंटे बाद ही आपको पीना है और खाना खाने के पहले भी आप एक घंटे पहले पेट भर कर पानी को पी सकते हैं गुरू उन सभी से कहते हैं कि रात को सोने से पहले या अचानक नींद खुलने पर पानी पी कर सोना गलत है। देखो, दिन के समय पानी हमारे लिए जितना फाइदेमंद है, इस तरह से रात समय ज्यादा पानी हमारे लिए उतना ही नुकसान दायक है, क्योंकि सोते वक्त हमा पारी किड्नी को बहुत नुकसान पहुंचाता है और नींद में उठकर बार बार टॉयलेट जाने की जरूरत आपको खुद सकती है जिससे की दोबारा नींद आने में बहुत मुश्किल का सामना आपको करना पड़ता है इसलिए जितना हो सके दिन के समय में ही पानी की जरू पाने की समस्या भी शुरू हो जाती है इसलिए जब आपको लगे कि आपका पेशा पीला नहीं है बलकि पानी की तरह बिलकुल साफ है तो इसका मतलब है कि फिलहाल आपके शरीर में पानी की बिलकुल भी जरूरत नहीं है पपीते में बैठे मेने अधिक मात्रा में पाया जाता है, जो कि हमारी तवचा एवं आँखों के लिए बहुत ही लाबदायक होता है। अंतह, यह तवचा को स्वस्थ जवान और ग्लोइंग बनाए रखता है। पपीता में कैल्शियम, अच्छी मात्रा में होने के कारण यह रक्त और तत्वों के निर्मान में सहायक होता है फिर गुरू उन सभी से कहते हैं कि आईए, अब जानते हैं। दूसरे फल शेप के बारे में सेब आपकी सभी बीमारियों की दवा है। अगर आप रोज एक सेब खाते हैं, तो आपको कभी भी डॉक्टर के पास जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। पचास की उम्र के बा हार्ट हेल्थ बहुत अच्छी रहती है, क्योंकि इसके अंदर जो लेबल फाइबर होता है, ये आपके कॉलेस्ट्रॉल को संतुलन करने में आपकी मदद करता है। क्योंकि हाई कॉलेस्ट्रॉल हार्ट डिजीज का एक बहुत ही बढ़धा फैक्टर होता है, जिससे की उम्र बढ़ती है, वैसे वैसे मेटाबॉलिजम धीमा हो जाता है, और इसी वजह से वजन को संतुलित करना हमारे लिए बहुत मुश्किल हो जाता है, लेकिन से देख लो कैलरी फल है, और इसमें फाइबर अच्छी मात्रा में पाया जाता है, जब आप सेब खाते हैं त फाइबर आपके शुगर को संतुलित रखता है, यह आपके शुगर के लेवल को संतुलित रखता है, सेब फाइबर का एक बहुत ही अच्छा स्रोत है, साथ ही साथ यह जल्दी डाइजेस्ट हो जाता है, सेब आपको कब्ज की बीमारी से भी छुटकारा दिलाता है और पा में वाइड डी भी होता है जो हड़ियों के लिए का काफी लाबदायक होता है इसे खाने के बाद आपकी हड़ियां मजबूत हो जाती है साथ ही इसमें पोटेशियम भी पाया जाता है यह भी बलड प्रेशर को हाई करने से बचाता है इसलिए किशमिश को खाने से आपका blood pressure control होता है, जिसके बाद हम बात करते हैं नीमबू के बारे में, नीमबू में vitamin C और flavonoids पाया जाता है, उम्र के साथ साथ हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता कम होने लगती है, तो नीमबू के अंदर vitamin C काफी ज्यादा होता है, और यह आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है, vitamin C सबसे ज्यादा ताकतवर है, जो infection से लड़ता है, और यह 50 से ज्यादा की उम्र के लोगों के लिए काफी ज्यादा फायदे मंद है, क्योंकि इस उम्र में infection होने का खत्रा जो है, वह काफी ज्यादा रहता है, और आपकी किडनी में पथरी होने से बचाव करता है, क्योंकि एक उम्र के साथ साथ किडनी में पथरी होने का खत्रा जो है, वह बढ़ता जाता है, किसी लिए नीम्बू आपके लिए और भी ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है, नीम्बू का रस, रोजाना इस्तिमाल करने से आप हाइडरेट रहते हैं और किड्नी में पथरी आपको कभी नहीं होती है नीम्बू के अंदर जो एंटी ओन एक्सिडेंट्स होते हैं वह उम्र से संबंधित तनाव और फ्री रेडिकल डैमेज से भी आपका बचाव करते हैं यानि यह आपके सेल्स को स्वस्थ रखते ह और आपकी उम्र को कम करते हैं जिसकी वजह से उम्र बढ़ने के साथ साथ जो शरीर में कमिया आने लगती है वह बिलकुल खत्म हो जाती है लोग उम्र से पहले व्रिध दिखाई पड़ने लगते हैं तो वह लोग अगर रोजाना नीम्बू पानी का सेवन करेंगे तो उन की उम्र कम दिखाई पड़ेगी क्योंकि रोजाना नीम्बू पानी पीने से आपकी त्वचा में निखार आता है जुर्रियां कम होने लगती हैं जिससे आपकी उम्र कम दिखाई देती है और आप अधिक उम्र में भी जवान दिखाई पड़ते हैं इसी लिए आपको बहुत ही चमतकारिक परिवर्तन अपने स्वयम में नजर आने लगेंगे गुरू के उपदेश को सुनकर वहां पर मौजूद सभी लोग उन्हें धन्यवात कहते हैं और उन्हें प्रणाम करके अपने अपने घर लोट आते हैं फिर गुरू भी अपने आश्रम की तरफ कॉमेंट करके जरूर बताएं और अपने परिवार दोस्तों या आपके करीबी इनसान के साथ ये कहानी शेयर करके उन्हें भी इस ग्यान से परिचित करवाया बाकी अगर आपको ये वीडियो दिल से अच्छी लगी हो